मनीषा के अलावा इस घर में कोई भी अपनापन इस तरीके से दिखा नहीं सकता, जैसे कि फुकरा इंसान के लिए और एलविश के लिए अपनापन दिखाती है। मानो जैसे कि ये दोनों अपने घर में ही हो और मनीषा की रिस्पॉन्सिबिलिटी इन दोनों के ऊपर हो। मनीषा जो है पहले तो दूध गर्म करके देती है फुकरा इंसान को, फिर उसके बाद जो है राइस तड़का लगा के जो है गरम गरम रखती है। एलविश को बुलाती है, एलविश आजा आजा आजा। आते नहीं, गुस्सा हो जाती है बहुत ज़्यादा, जाके राइस देती है और वहाँ पर बेबी का चम्मच लेके जाती है। ये देख लेती है, आराम से बैठी बैठी रहती है मनीषा, अपना तो खाना खा लेती है। आते हैं एलविश और बोलती है, एलविश बोलते क्यों इतना गुस्सा होके बैठी है? बोले खाना ना गरम गरम खाना अच्छा लगता है, ऐसा ठंडा ठंडा खाना अच्छा नहीं लगता है, तो आपका फ्रिज से फ्रिज से निकाल के दे दिया करे खाना, ऐसे नहीं खाना होता है क्या आपको? और जब आप चम्मच लेके गई ना, वो चम्मच लेके गई ना, तभी मैं समझ गई थी तो तुम्हारा पेट नहीं भरा, अब क्या बना के दे बोलो। तो वो बोलता हाँ भाई तू तो, तो सही समझा है, मेरा पेट तो भरा नहीं है क्योंकि राइस थोड़े से थे और साथ में उसने भी शेयर कर लिए। तो अब अंडा बना दे, रोटी बना दे, क्या बनाए? तो बोले अच्छा ठीक है आप हाफ बॉयल अंडा बना दे। तो यार अंडे कम ना हो, ऐसा ना हो, वैसा ना हो। तो बोली अभी दो दिन में तो है, उसके बाद फिनाले हो जाएगा, अंडे इतने सारे एटलीस्ट दबा के खा लेने चाहिए। तो ये सब चीज़ें जो है Manisha Rani ही कर सकती है और इन्हीं चीज़ों के कारण मनीषा को मिला इतना ज़्यादा प्यार कि जो घर के लोग हैं, जो फैमिली ऑडियंस है, जो जो अपनापन महसूस करते हैं अपनों में, वो ही अपनापन जो है महसूस उन्होंने Manisha Rani में किया। इसीलिए Manisha Rani को इतना ज़्यादा प्यार करते हैं। क्या आपकी प्यार करने की वजह भी ये है जो मेरी वजह है। इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाज़त, नमस्कार।